तो क्लास को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले आज हम लोग बात करेंगे टाइप ऑफ पोस्ट ऑफिसेस, यानी डाकघरों के प्रकार। तो देखिए, post offices are divided into three classes. तो जो डाकघर होता है, डाकघरों को तीन वर्गों में बांटा गया है। पहला क्या है? पहला हमारा हेड पोस्ट ऑफिसेस, सेकंड है हमारा सब पोस्ट ऑफिसेस, इंक्लूडिंग जो ईडी सब पोस्ट ऑफिसेस होता है, यानी जो जीडीएस के द्वारा, जिस जो पोस्ट ऑफिस जीडीएस के द्वारा ऑपरेट किया जाता है, जो सब पोस्ट ऑफिस जीडीएस के द्वारा ऑपरेट किया जाता है, उसे ईडी सब पोस्ट ऑफिसेस बोला जाता है। उसके बाद तीसरा है हमारा ब्रांच पोस्ट ऑफिसेस। उसके बाद देखिए, head post offices and sub post offices normally transact all type of जो पोस्टल बिजनेसेस, यानी जो प्रधान डाकघर उप डाकघर जो होता है, यानी जो एचओ और एसओ होता है, वो हमारा आमतौर पर सभी प्रकार के जो है डाक व्यवसाय करता है, यानी सभी प्रकार के जो ट्रांजैक्शन, सभी प्रकार के जो है बिजनेस करते हैं। उसके बाद अगला पॉइंट है हमारा, the branch post offices provide facilities like, branch post offices में क्या क्या फैसिलिटी जो है दिया जाता है। तो देखिए, delivery and dispatch of mails, जो डिलीवरी और डिस्पैच किया जाता है मेल का। उसके बाद बुकिंग ऑफ रजिस्टर्ड आर्टिकल, तो रजिस्टर्ड आर्टिकल का भी बुकिंग किया जाता है। उसके बाद पार्सल का भी बुकिंग किया जाता है। उसके बाद एसबी डिपॉजिट किया जाता है, एसबी विड्रॉल किया जाता है, आरडी डिपॉजिट किया जाता है, उसके बाद सुकन्या डिपॉजिट किया जाता है। तो इस तरह का जो है ट्रांजैक्शन बीओ का द्वारा किया जाता है। उसके बाद and issue and payment of money order in a restricted manner, तो रेस्ट्रिक्टेड मैनर में जो है मनी ऑर्डर जो है इशू और पेमेंट भी ब्रांच पोस्ट ऑफिसेस के द्वारा किया जाता है। उसके बाद अगला पॉइंट है हमारा, generally there is no difference in the character of this service rendered by sub post offices and head post offices. ठीक है, तो जो सर्विस जो प्रोवाइड किया जाता है एसओ और एचओ द्वारा, तो इसमें बेसिकली कोई डिफरेंस नहीं होता है। कुछ कुछ जो है ट्रांजैक्शन जो है सिर्फ एचओ में ही होता है, वो ट्रांजैक्शन एसओ में नहीं होता है। जैसे आपका एसबी रिवाइवल हो गया, उसके बाद जो आपका नॉन माइग्रेटेड जो अकाउंट्स होता है वो एचओ में ही क्लोज किया जाता है। तो इस तरह का जो कुछ ट्रांजैक्शंस होता है सिर्फ एचओ में होता है, एसओ में नहीं होता है। तो उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद देखिए नोट, यहाँ पे एक नोट दिया गया है। क्या दिया गया है कि वैल्यू पेबल आर्टिकल्स, यानी जो वीपीपी आर्टिकल होता है एंड मनी ऑर्डर जो है will not be book to the address of army post offices. तो जो आर्मी पोस्ट ऑफिस होता है उनके एड्रेस पर वीपी और जो है मनी ऑर्डर बुक नहीं किया जा सकता है। उसके बाद हम लोग आगे पढ़ेंगे हेड पोस्ट ऑफिस के बारे में, यानी प्रधान डाकघर के बारे में। तो देखिए, head post office coordinate and supervise, क्या सुपरवाइज करता है? The activities of subordinate post offices called sub post offices, यानी जो एचओ होता है वो एसओ के काम को, काम का देखरेख करता है। उसके बाद branch post offices within their jurisdiction. तो बीओ का भी जो काम होता है और एसओ का भी जो काम होता है, तो दोनों काम को सुपरवाइज करता है। कौन करता है? एचओ करता है। तो ऐसा नहीं है कि जो बीओ का काम होता है वो एसओ के द्वारा ही सुपरवाइज किया जाता है। आजकल जो है एचओ के द्वारा भी सुपरवाइज किया जाता है, और पहले भी इस तरह का जो प्रावधान था कि एचओ के द्वारा जो है डायरेक्ट बीओ को भी जो है मॉनिटर किया जाता था। तो इसीलिए अगर किसी बीओ में अगर एक्सेस कैश होता है तो एसओ को जो है एचओ से फ़ोन आता है या एचओ से जो लेटर आता है कि जो है आपके इस बीओ में एक्सेस कैश है, जल्दी से उसको रेमिट करवाइए। उसके बाद जो भी आप ट्रांजेक्शन करते हैं बीओ में, तो बीओ में जो भी ट्रांजेक्शन होता है सारा ट्रांजेक्शन जो है पहले एसओ में आता है, सारा वाउचर, उसके बाद एसओ से फिर जो है वो वाउचर हमारा एचओ में चला जाता है। तो एक तरह से जो है एचओ का, एचओ जो है बीओ को भी सुपरवाइज करता है, जो भी काम बीओ करता है वो एचओ उसका सुपरवाइज करता है। आगे बढ़ेंगे। If the in charge of a head post office is a gazetted post master, अगर एक एचओ का जो है इंचार्ज एक गैजेटेड जो है पोस्ट मास्टर होता है तो then it is called first class HO. तो उसको क्या बोलेंगे, उसको फर्स्ट क्लास जो है एचओ बोलेंगे। The post master of the first class HO can exercise the power of divisional head for the staff under his control. तो उसका जो पावर होता है उस केस में जो एचओ का जो पोस्ट मास्टर होगा, जो गैजेटेड पोस्ट मास्टर, उसका पावर जो होता है वो डिविजनल हेड के पावर के बराबर होता है। यानी एचओ के जितने भी स्टाफ होता है वो डायरेक्टली जो है कंट्रोल कर सकता है कौन, हमारा जो है पोस्ट मास्टर, जो गैजेटेड पोस्ट मास्टर जो होता है एक एचओ का। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो हेड पोस्ट ऑफिस होता है वो क्या करता है कि एसओ के काम को मॉनिटर करता है, सुपरवाइज करता है, साथ ही एसओ जो है बीओ के काम को सुपरवाइज करता है, लेकिन जो एचओ होता है वो देखिए बीओ के काम को भी सुपरवाइज करता है। तो इस तरह का ये डायग्राम आपको बता के समझाया गया है। अगला पॉइंट है, the head post offices are authorised for the posting, receipt, sorting, handling and transmission and delivery of mail. तो हेड पोस्ट ऑफिस जो है इसको ऑथराइज किया गया है, किसके लिए ऑथराइज किया गया है, पोस्टिंग के लिए मेल का, उसके बाद रिसिप्ट के लिए, उसके बाद सॉर्टिंग के लिए, उसके बाद हैंडलिंग के लिए, उसके बाद ट्रांसमिशन के लिए, मतलब एक जगह दूसरे जगह भेजने के लिए, उसके बाद डिलीवरी करने के लिए जो है एक एचओ को ऑथराइज किया गया है। उसके बाद अगला पॉइंट है हमारा, head post offices may serve as sorting hub where incoming mails and parcels are sorted. Head post office को क्या किया गया है, सर्व कर सकता है एक सॉर्टिंग हब की तरह, एक सॉर्टिंग हब की तरह जो है काम कर सकता है कौन, एक एचओ। जहाँ पे क्या होता है कि इनकमिंग मेल, जो भी मेल आता है हमारा और जो भी पार्सल आता है हमारा, उसको सॉर्ट किया जाता है वहाँ पे, यानी सॉर्टिंग किया जाता है, उसके बाद उसको प्रोसेस किया जाता है, उसके बाद फिर डिस्पैच किया जाता है टू their respective destination, यानी जहाँ उस मेल को जाना रहेगा वहाँ पर उस डेस्टिनेशन तक उस मेल को भेज दिया जाता है। तो इस तरह से एक हेड पोस्ट ऑफिस जो होता है हमारे एक सॉर्टिंग हब की तरह काम करता है। तो हेड पोस्ट ऑफिस में हमारा अगला पॉइंट है कि head post offices offer a wide range of postal services to the public. मतलब पब्लिक को एक वैरायटी ऑफ सर्विस जो है प्रदान करता है। कौन प्रदान करता है, हमारा एचओ। इसमें से क्या क्या है, जैसे पोस्ट ऑफिस बॉक्सेस, उसके बाद postage, parcel services and non postal services like जैसे बैंकिंग हो गया, इंश्योरेंस हो गया, फिलेटली हो गया, उसके बाद मनी रेमिटांसेस हो गया एंड रिटेल सर्विसेज जैसे हमारा पासपोर्ट जो सेंटर होता है वो भी हमारा पोस्ट ऑफिस में खोला गया है एचओ में।
उसके बाद आधार अपडेट की सुविधा भी दी जाती है एचओ में। उसके बाद सेल ऑफ गंगा जल भी सेल किया जाता है। उसके बाद रेलवे टिकट भी रिजर्वेशन किया जाता है। उसके बाद डिलीवरी ऑफ प्रसाद भी, जो प्रसाद होता है वो भी डिलीवरी किया जाता है। उसके बाद यूटिलिटी सर्विसेज का भी यहाँ पे जो है सुविधा प्रदान किया जाता है। उसके बाद अगला पॉइंट है हमारा, the head post office acts as the account office of both branch post offices and sub post offices within its jurisdiction. तो देखिए जो एचओ होता है, जो एचओ होता है वो एक अकाउंट ऑफिस की तरह काम करता है। किसका? एक एसओ का और एक बीओ का, क्योंकि बीओ में जो भी काम होता है, एसओ में जो भी काम होता है, दोनों के कामों को मॉनिटर किया जाता है एचओ के द्वारा। यानी बीओ में जो भी आप काम करते हैं तो वो सारा जो वाउचर वगैरह रहता है पहले आप एसओ में भेजते हैं, फिर एसओ से चला जाता है एचओ में, फिर एचओ में वो चेक होता है। उसके बाद देखिए the head post office is headed by, तो प्रधान डाकघर का नेतृत्व किया जाता है किसके द्वारा किया जाता है, आगे पढ़ेंगे हम लोग। तो देखिए एचओ को किसके द्वारा नेतृत्व किया जाता है, तो देखिए पोस्ट मास्टर के द्वारा किया जा सकता है, यानी एचएसजी। उसके बाद सीनियर पोस्ट मास्टर, तो सीनियर पोस्ट मास्टर के द्वारा भी जो है एक एचओ को हेड किया जा सकता है, लीड किया जा सकता है, उसका हेड हो सकता है जो कि गैजेटेड होता है। उसके बाद चीफ पोस्ट मास्टर यानी सीपीएम जिसको बोलेंगे वो भी गैजेटेड होता है। उसके बाद एक डायरेक्टर भी जो है एक एचओ का जो है हेड हो सकता है। उसके बाद अगला पॉइंट है हमारा जनरल पोस्ट ऑफिस यानी जीपीओ। तो देखिए अगर डायरेक्टर हेडेड जीपीओ होगा यानी उसका हेड कौन होगा, तो एक डायरेक्टर होगा, डायरेक्टर हेडेड जीपीओ का एक हेड होगा डायरेक्टर। उसके बाद अगर नॉन डायरेक्टर हेडेड जीपीओ होगा तो उसका प्रमुख कौन होगा, तो उसका प्रमुख हो सकता है या तो हमारा चीफ पोस्ट मास्टर होगा या हमारा जो है सीनियर पोस्ट मास्टर होगा। आगे हम लोग पढ़ेंगे सब पोस्ट ऑफिसेज के बारे में यानी उप डाकघर के बारे में। तो देखिए यहाँ पे sub post offices are crucial in extending postal and financial services to remote and rural areas. तो एक एचओ जो है वो हमारा बेसिकली टाउन में होता है और एक एसओ जो होता है वो हमारा जो रूरल एरियाज में होता है। और एसओ क्या इंश्योर करता है कि हर एक पब्लिक तक, हर एक जो है इंडिविजुअल तक पोस्टल सर्विस पहुँच पाए। तो ये इंश्योर करता है कि individual and communities have access to essential services such as mail booking, यानी हर एक तक जो है सर्विस पहुँच पाए। जैसे क्या क्या सर्विसेज, जैसे मेल बुकिंग सर्विस हो गया आपका, उसका बैंकिंग सर्विसेज, जैसे जो भी बैंकिंग फैसिलिटीज हो, जैसे S B R D, Sukanya हो गया, तो जो भी बैंकिंग फैसिलिटीज है सारे जो सर्विसेज है। उसके बाद इंश्योरेंस सर्विसेज जो है, उसके बाद जो अदर पोस्टल सर्विसेज, जो भी अदर पोस्टल सर्विसेज है उस तक जो है हर एक का पहुंच हो, इसलिए जो है एसओ को बनाया गया है। तो इसी को जो है एक एसओ इंश्योर करता है। एसओ के अंदर में फिर हमारा बीओ होता है, ब्रांच पोस्ट ऑफिस होता है, जो हर एक गांव तक पहुंच जाता है, जो हर एक गांव के हर घर तक जो है सर्विस पहुंचाता है।
उसके बाद देखिए sub post office report its work to the head post office. तो जो भी एसओ में काम होता है, जो भी सब पोस्ट ऑफिस में काम होता है, वो किसको रिपोर्ट करता है, तो एचओ को जो है रिपोर्ट करता है। तो हर दिन जो है एसओ से जो है डेली अकाउंट हमारा एचओ जाता है। तो जो भी काम होता है एसओ में या जो भी बीओ में जो काम होता है, सारा काम को जो है एचओ में भेज दिया जाता है, यानी एसओ जो है एचओ को रिपोर्ट करता है। अब उसके बाद देखिए sub post master is in charge of the sub post office. तो सब पोस्ट ऑफिस का इंचार्ज कौन होता है, तो एक सब पोस्ट मास्टर होता है, यानी अगर शॉर्ट में बोले तो एसपीएम होता है, यानी जो है सब पोस्ट मास्टर, यानी वो एक सब ऑफिस का, यानी एक सब पोस्ट ऑफिस का पोस्ट मास्टर होता है, उस, इसलिए उसको एसपीएम बोला गया है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा it monitors the accounting work of branch post office placed under it and also supplies and receive fund inventories. तो देखिए एक एसओ का काम क्या रहता है, वो जो भी बीओ में काम होता है उसको एसओ मॉनिटर करता है, और फंड अगर जरूरत है बीओ को तो वो सप्लाई करता है एसओ से, और इन्वेंट्रीज की जरूरत हो तो भी एसओ जो है बीओ को सप्लाई करता है। अगला पॉइंट है sub post offices are classified based on the number of staff sanction to that office they are. तो जो सब पोस्ट ऑफिस होता है उसको किसमें बांटा गया है, तो स्टाफ के जो स्ट्रेंथ के अनुसार एक सब पोस्ट ऑफिस को बांटा गया है। तो देखिए पहला है time scale sub post office, उसके बाद है selection grade sub post office. तो देखिए पहला जो है हमारा मुख्य डाकघर होता है एमडीजी होता है, उसके बाद हायर सिलेक्शन ग्रेड होता है एचएसजी एसओ जिसको कहा जाता है, तो ये time scale sub post office होता है। उसके बाद लोअर सिलेक्शन ग्रेड जो होता है एलएसजी एसओ जो है वो भी हमारा time scale sub post sub post office होता है। उसके बाद देखिए अगला हमारा ट्रिपल हैंडेड एसओ जिसको ए क्लास एसओ भी कहा जाता है। उसके बाद फिर होता है डबल हैंडेड एसओ जिसको बी क्लास एसओ भी बोला जाता है। उसके बाद होता है हमारा सिंगल हैंडेड एसओ जिसमें सिर्फ एक एसपीएम होता है। तो ये भी जो है हमारा selection grade sub post office के अंदर में आता है। तो ट्रिपल हैंडेड में कितना स्टाफ होता है, तो एक एसपीएम होता है, उसके बाद प्लस दो PA रहता है। और डबल हैंडेड एसओ में क्या होता है, एक एसपीएम रहता है, एक PA रहता है, ठीक है। और जो सिंगल हैंडेड होता है उसमें सिर्फ और सिर्फ एक एसपीएम होता है। तो स्टाफ स्ट्रेंथ के आधार पे जो है पोस्ट ऑफिस को इस तरह से बांटा गया है। उसके बाद अगला पॉइंट है हमारा these post offices are further classified into two categories. तो देखिए इन पोस्ट ऑफिस को फर्दर जो है दो कैटेगरी में बांटा गया है। कैटेगरीज होगा यहाँ पे, यहाँ पे टू कैटेगरीज होगा, करेक्ट कर लीजिएगा, तो पीडीएफ में मैं करेक्ट कर दूंगा। तो देखिए these post offices are further classified into two categories. क्या क्या है, पहला है हमारा डिलीवरी पोस्ट ऑफिसेस है, उसके बाद सेकंड है हमारा नॉन डिलीवरी पोस्ट ऑफिसेस। तो डिलीवरी पोस्ट ऑफिस क्या होता है देखिए, तो देखिए delivery post offices have a unique pin code and delivery staff. तो देखिए डिलीवरी पोस्ट ऑफिस के पास क्या होता है, एक यूनिक पिन कोड होता है, यानी पोस्टल जो इंडेक्स नंबर होता है, पिन नंबर जो होता है, पिन कोड जो होता है, एक यूनिक पिन कोड होता है हर एक डिलीवरी ऑफिस के पास।
उसके बाद उसके पास क्या होता है, डिलीवरी स्टाफ होता है। उसके बाद नॉन डिलीवरी पोस्ट ऑफिस में देखिए क्या होता है कि non delivery post office perform only counter transaction, सिर्फ और सिर्फ काउंटर ट्रांजैक्शन होता है, कोई भी लेटर वहाँ से डिलीवरी नहीं होता है। And are not assigned any pin code, ठीक है। उसके बाद देखिए not assigned any pin code, कोई भी पिन कोड, अ, जो है नॉन डिलीवरी पोस्ट ऑफिस का नहीं होता है। They are in identified with the pin code of the concern delivery post office, ठीक है। तो देखिए जो भी, अ, जिस भी डिलीवरी पोस्ट ऑफिस के अंदर में वो नॉन डिलीवरी पोस्ट ऑफिस आता है तो उसी का पिन कोड को इस ऑफिस का पिन कोड माना जाता है। उसके बाद हम लोग आगे पढ़ेंगे ब्रांच पोस्ट ऑफिस के बारे में। तो अगला है हमारा ब्रांच पोस्ट ऑफिस यानी शाखा डाकघर के बारे में। तो देखिए branch post office is mostly located in rural areas and serve the, uh, postal needs of one और मोर विलेजेस। तो देखिए एक ब्रांच पोस्ट ऑफिस जो होता है वो मोस्टली जो है गांव देहात में होता है। उसके बाद, uh, सर्व करता है एक या उससे ज़्यादा जो है गांव को ये सर्व करता है, यानी सेवा प्रदान करता है ब्रांच पोस्ट ऑफिस। उसके बाद देखिए a sub post office is the account office of a branch post office. तो एक बीओ का जो है, अ, अकाउंट ऑफिस क्या कौन होता है, तो एक बीओ का जो अकाउंट ऑफिस हमारा एक एसओ होता है। तो एसओ जो है बीओ का अकाउंट ऑफिस होता है। उसके बाद अगला पॉइंट है हमारा BOs offer basic services such as mail booking, banking and insurance. तो कुछ जो है बेसिक सर्विस ही बीओ के द्वारा प्रदान किया जाता है, जैसे हमारा हो गया मेल बुकिंग हो गया, बैंकिंग हो गया और इंश्योरेंस हो गया। उसके बाद अगला पॉइंट हमारा the office in charge of a branch post office is branch post master यानी बीपीएम होता है। तो एक बीओ का office in charge, office in charge of the branch post office, तो हेड कौन होता है एक बीओ का, तो बीपीएम होता है यानी ब्रांच पोस्ट मास्टर होता है। He is assisted by assistant branch post master. उसको कौन असिस्ट करता है, तो असिस्ट करता है हमारा एबीपीएम, ठीक है। तो एबीपीएम जो है बीपीएम को असिस्ट करता है for, uh, mail delivery, mail conveyance, ठीक है। तो मेल, uh, डिलीवरी के लिए भी और मेल कन्वेंस के लिए भी, uh, कौन असिस्ट करता है बीपीएम को, तो एबीपीएम जो है असिस्ट करता है। उसके बाद अगला पॉइंट हमारा the minimum working hour of a branch post office is 4 hours and maximum of 5 hours daily. तो एक ब्रांच पोस्ट ऑफिस का जो होता है हमारा 4 घंटा या 5 घंटा जो है मैक्सिमम हमारा वर्किंग आवर हो सकता है। तो आगे हम लोग पढ़ेंगे अभी पिन कोड के बारे में, यानी पिन मतलब यानी पोस्टल इंडेक्स नंबर के बारे में अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखिए the pin यानी जो पोस्टल इंडेक्स नंबर होता है, system was introduced on fifteenth August 1972। तो कब इंट्रोड्यूस किया गया, तो 15 अगस्त 1972 को इंट्रोड्यूस किया गया by Shriram Bhikaji Welankar and additional secretary in the government of India ministry of communication. तो उस समय जो एडिशनल सेक्रेटरी थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, तो उनके द्वारा जो है पिन, अ, व्यवस्था को लाया गया था। कब लाया गया था, तो 15 अगस्त 1972 को इसकी शुरुआत हुई थी। तो डेट इंपॉर्टेंट है, डेट याद रखिएगा।
उसके बाद आगे देखिए, it is a six digit unique number assign to each delivery post office except branch post office. तो एक ये सिक्स डिजिट का जो एक नंबर होता है और असाइन किया जाता है ईच डिलीवरी पोस्ट ऑफिस को। तो हर एक जो डिलीवरी पोस्ट ऑफिस होता है उसको असाइन किया जाता है एक सिक्स डिजिट का unique number except branch post office. तो ब्रांच पोस्ट ऑफिस को जो है अपना यूनिक नंबर नहीं होता है, क्योंकि जो ब्रांच पोस्ट ऑफिस होता है, जो बीओ होता है, वो एसओ का जो पिन होता है उसी से जो है बीओ को आइडेंटिफाई किया जाता है। उसके बाद बात करेंगे स्ट्रक्चर ऑफ पिन, यानी पिन की संरचना के बारे में। तो देखिए पिन जो है कितना डिजिट का होता है, तो छः डिजिट का होता है पिन। तो देखिए पहला अंक क्या बताता है कि तो फर्स्ट डिजिट इंडिकेट क्या बताता है कि जियोग्राफिकल रीजन, यानी जो भौगोलिक क्षेत्र है वो बताता है, जैसे A B C D E F, तो टोटल छः है। तो पहला जो है ये क्या बताता है, हमारा भौगोलिक क्षेत्र को बताता है। उसके बाद फर्स्ट टू डिजिट यानी जो ए और बी है, ये दो जो ए और बी है, तो ये क्या बताता है हमारा पहले दो अंक मिलकर उप क्षेत्र या डाक परिमंडल में से एक को दर्शाता है। या तो आइदर क्या इंडिकेट करेगा सब रीजन को और one of the postal circle को जो है पहला जो दो डिजिट है वो इंडिकेट करेगा। उसके बाद आगे देखिए फर्स्ट थ्री डिजिट यानी जो सपोज यहाँ पे A B C D E F, and जो पहला थ्री डिजिट है, जो पहला थ्री डिजिट है वो किसको इंडिकेट करेगा, three digit together indicate a sorting या रेवेन्यू डिस्ट्रिक्ट। तो सॉर्टिंग या रेवेन्यू डिस्ट्रिक्ट को इंडिकेट करेगा। उसके बाद लास्ट थ्री डिजिट, तो ये लास्ट जो थ्री डिजिट है पिन का यानी डी ई एफ, ये, ये किसको इंडिकेट करेगा, तो last three digits refer to the delivery post office. तो ये रिफर करेगा, ये इंडिकेट करेगा डिलीवरी पोस्ट ऑफिस को। उसके बाद अगला पॉइंट हमारा the first digit indicates as below, यानी पहला अंक दर्शाता है। पहला अंक यानी सपोज पिन है हमारे पास two three four five six seven, तो ये सिक्स डिजिट का ये पिन है। तो पहला अंक यानी टू ये क्या दर्शाता है उसके बारे में बताया गया है। देखिए फर्स्ट डिजिट अगर हमारा वन होगा तो हमारा जो है नॉर्दर्न रीजन को इंडिकेट करेगा। इसमें कौन कौन सा स्टेट कवर होता है, तो देखिए दिल्ली होता है, पंजाब होता है, हिमाचल प्रदेश होता है, जम्मू एंड कश्मीर होता है, उसके बाद पंजाब होता है। अगर पहला डिजिट हमारा दो है, यानी ये जो दो है, पहला डिजिट अगर दो है तो वो इंडिकेट करेगा हमारा उत्तरी यानी नॉर्दर्न रीजन को, जिसमें कौन से स्टेट आता है, जैसे उत्तर प्रदेश आता है, उसके बाद उत्तराखंड आता है। उसके बाद थ्री अगर रहे तो हमारा वेस्टर्न यानी पश्चिमी को इंडिकेट करेगा, जिसमें गुजरात राजस्थान आता है। उसके बाद फोर अगर रहे तो हमारा वेस्टर्न यानी पश्चिमी रीजन को इंडिकेट करेगा, जिसमें आता है हमारे छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गोवा और महाराष्ट्र आता है।
उसके बाद देखिए अगर फाइव, अगर फाइव रहे तो साउदर्न रीजन यानी दक्षिणी रीजन को इंडिकेट करेगा, जिसमें आता है हमारा आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक आता है। उसके बाद अगर सिक्स रहे तो साउदर्न रीजन यानी दक्षिणी रीजन को इंडिकेट करेगा, जिसमें केरला आएगा हमारा, तमिलनाडु आएगा, पौंडीचेरी आएगा। उसके बाद सेवन रहेगा तो ईस्टर्न को करेगा, जिसमें असम, नॉर्थ ईस्ट, उड़ीसा या वेस्ट बंगाल। उसके बाद अगर आठ रहे तो भी हमारा जो है ईस्टर्न रीजन को इंडिकेट करेगा, जिसमें हमारे बिहार और झारखंड आएगा। उसके बाद अगर नाइन रहे तो हमारा एपीएस को इंडिकेट करेगा, जिसमें आर्मी पोस्टल सर्विस आता है। उसके बाद अगला पॉइंट है हमारा first two digits together indicate as below, यानी पहले दो अंक मिलकर दर्शाते हैं। तो पहले दो अंक मिलकर क्या दर्शाएँगे? सपोज हमारे पास कोई एक पिन है one one two three four six, तो ये सिक्स डिजिट का ये पिन है। तो पहला दो अंक यानी जो ये पहला दो अंक है वन वन, तो ये क्या इंडिकेट करेगा, किस सर्किल को इंडिकेट करेगा, उसके बारे में बताया गया है। तो देखिए पिन के पहले दो अंक अगर हमारे ग्यारह रहे तो किसको इंडिकेट करेगा, तो पोस्टल सर्किल हमारा दिल्ली को इंडिकेट करेगा। अगर बारह और तेरह रहे तो हरियाणा को, अगर चौदह से सोलह रहे यानी चौदह पंद्रह सोलह तो हमारा पंजाब को करेगा, अगर सत्रह रहे तो हिमाचल प्रदेश को, अगर अट्ठारह और उन्नीस रहे तो हमारे जम्मू एंड कश्मीर को, उसके बाद अगर बीस से अट्ठाईस रहे तो हमारा यूपी और उत्तराखंड को इंडिकेट करेगा, अगर तीस से चौंतीस रहे तो हमारा राजस्थान को, छत्तीस से उनचालीस रहे तो गुजरात को, उसके बाद चालीस से चौवालीस के बीच में रहे तो महाराष्ट्र को, उसके बाद फोर्टी फाइव से फोर्टी नाइन रहे तो हमारा मध्य प्रदेश एंड छत्तीसगढ़ को रिप्रेजेंट करेगा, इंडिकेट करेगा। उसके बाद फिफ्टी से फिफ्टी थ्री रहे तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का, उसके बाद फिफ्टी सिक्स से फिफ्टी नाइन तो कर्नाटक को करेगा, उसके बाद सिक्सटी टू सिक्सटी फोर हमारा तमिलनाडु को, उसके बाद सिक्सटी सेवन टू सिक्सटी नाइन तो करेगा केरला को, उसके बाद सेवेंटी टू सेवेंटी फोर अगर रहे तो हमारा वेस्ट बंगाल को, उसके बाद सेवेंटी फाइव टू सेवेंटी सेवन रहे तो हमारा उड़ीसा को करेगा, उसके बाद अगर सेवेंटी एट रहे तो हमारा असम को करेगा, उसके बाद सेवेंटी नाइन रहे तो हमारा नॉर्थ ईस्ट को करेगा, उसके बाद एट्टी टू एट्टी फाइव रहे तो हमारा बिहार और झारखंड सर्किल को इंडिकेट करेगा। तो इस तरह से जो है इन पिन कोड के द्वारा पोस्ट ऑफिस को आइडेंटिफाई किया जाता है। अभी हम लोग बात करेंगे Night Post Office के बारे में, यानी रात्रिकालीन डाकघर के बारे में, जो कि क्लाउज थ्री में आता है। तो देखिए the working hours of the post office are generally fixed by the head of the circle. तो किसके द्वारा फिक्स किया जाता है, तो हेड ऑफ the circle के द्वारा जो है फिक्स किया जाता है according to the timing given in clause five of the post office guide. तो देखिए पोस्ट ऑफिस गाइड में क्लाउज फाइव के अनुसार जो है एक head of the circle, head of the circle कौन होता है, सीपीएमजी होता है, यानी चीफ पोस्ट मास्टर जनरल होता है। तो उन्हीं के द्वारा Night Post Office का वर्किंग आवर को सेट किया जाता है, फिक्स किया जाता है।
उसके बाद अगला पॉइंट है the director general may extend the working hours of any post office up to 8:30 PM and keep them open on Sunday also. यानी जो एक डीजी होता है, डायरेक्टर जनरल जो पोस्ट ऑफिस का होता है, वो क्या कर सकता है कि एक Night Post Office का वर्किंग आवर को एक्सटेंड कर सकता है, यानी बढ़ा सकता है। कब तक? रात के साढ़े आठ बजे तक, और उसको संडे में भी ओपन रखने का आदेश जारी कर सकता है। कौन कर सकता है? तो एक डीजी कर सकता है। उसके बाद अगला है हमारा Night Post Office will transact those transaction which have been authorised by the DG यानी director general on this behalf. तो एक जो है Night Post Office क्या क्या ट्रांजैक्शन करेगा वो डिसाइड कौन करेगा? तो एक डीजी जो होता है, डीजी जो है हमारा वो डिसाइड करेगा कि Night Post Office में जो है क्या क्या ट्रांजैक्शन हो सकता है। उसके बाद अगला पॉइंट है हमारा during the extended hours these post offices will generally book registered articles, उसके बाद including VP articles, issue telegraphic money order. यानी जो एक्सटेंडेड आवर्स होता है जो कि डीजी के द्वारा जो है एक्सटेंड किया जाता है, डीजी के पास जो पावर है, डीजी के पास जो पावर है पोस्ट Night Post Office के वर्किंग आवर को एक्सटेंड करने का, उसमें एक्सटेंडेड our में क्या क्या काम हो सकता है, तो क्या क्या काम हो सकता है? देखिए वीपी आर्टिकल जो है बुक हो सकता है, book registered articles including VP article, तो रजिस्टर के साथ साथ वीपी आर्टिकल भी बुक हो सकता है। उसके बाद इशू टेलीग्राफिक मनी ऑर्डर, तो आजकल तो टेलीग्राफिक मनी ऑर्डर इशू नहीं किया जाता है। उसके बाद एंड सेल क्या इंडियन पोस्टल ऑर्डर आईपीओ भी सेल किया जा सकता है, एंड पोस्टेज स्टाम्प भी जो है सेल किया जा सकता है उस एक्सटेंडेड आवर्स के दौरान। उसके बाद अगला पॉइंट है हमारा deposits into saving bank account and sale of cash certificate. Deposits into saving bank account and sale of cash certificates will be available up to 7 PM. तो जो भी सेविंग बैंक अकाउंट में जो है डिपॉजिट्स है वो 7 पीएम ऑन वीक डेज, ठीक है। उसके बाद जो पेमेंट ऑफ टीएमओ है यानी जो है telegraphic money order will also be effected up to 6 PM, तो 6 पीएम तक ही जो है किया जा सकता है। अगला पॉइंट है हमारा on Sundays and national holidays as well as other post office holidays, यानी जो नेशनल हॉलीडे होता है उसके बाद जो अदर पोस्ट ऑफिस हॉलीडे रहता है उसमें जो Night Post Office कितने से कितने बजे तक काम करेगा, तो 10 बजे से लेके सिर्फ एक ही शिफ्ट में काम करेगा, सुबह 10 बजे से लेके शाम के 5 बजे तक जो है Night Post Office काम करेगा। अगला पॉइंट है हमारा On these days, delivery functions of the post offices are entirely suspended as well as the payment of money orders and saving banks and the post office certificates are also suspended. तो देखिए जो भी हॉलीडे रहता है, हॉलीडे के दिनों में अगर Night Post Office खुला है तो उसमें जो है डिलीवरी का काम नहीं होगा, सस्पेंडेड।
जो भी डिलीवरी का काम रहेगा वो सस्पेंड रहेगा हमारा। उसके बाद पेमेंट ऑफ मनी ऑर्डर भी सस्पेंडेड रहेगा। उसके बाद जो हमारा सेविंग बैंक्स का जो काम है वो भी सस्पेंडेड रहेगा। उसके बाद जो पोस्ट ऑफिस सर्टिफिकेट्स है उसको भी जो है उसका भुगतान नहीं किया जाएगा। उसके बाद देखिए at present 113 night post office यानी 113 Night Post Office जो है हमारे इंडिया में अभी काम कर रहा है। तो टोटल जो है 113 जो है इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट। तो 113 Night Post Office हमारे अभी इंडिया में कार्यरत हैं। उसके बाद आगे पढ़ेंगे हम लोग Mobile Post Office के बारे में, यानी मोबाइल डाकघर के बारे में, जो कि हमारा आता है क्लाउज 4 यानी खंड 4 के अंदर में। Post office guide part 1 के क्लाउज 4 के अंदर में हमारा आता है क्या, Mobile Post Office. तो ये भी इंपॉर्टेंट कभी कभी पूछ लिया जाता है कि Mobile Post Office जो है कौन से खंड में है post office guide part 1 के, तो क्लाउज 4 में। तो क्लाउज नंबर भी आपको याद रखना जरूरी है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो देखिए mobile post offices deliver mail and other postal services through specially equipped vehicles, यानी जो मोबाइल डाकघर क्या होता है कि विशेष रूप से सुसज्जित वाहनों के माध्यम से मेल और अन्य डाक सेवाएं प्रदान करते हैं। तो इस तरह का जो व्हीकल रहता है ये इक्विप्ड रहता है। यहाँ पे देखिए इस तरह का यहाँ पे काउंटर बना हुआ है, तो इस तरह का दोस्तों काउंटर बना हुआ है। तो इसी के द्वारा जो है आ, हमारा डिलीवर भी किया जाता है मेल सर्विस, मेल जो है डिलीवर भी किया जाता है और अदर जो पोस्टल सर्विसेज होता है, सेविंग बैंक हो चाहे कोई भी जो पोस्टल सर्विस है वो प्रदान किया जाता है इस तरह का जो है इक्विप्ड व्हीकल के द्वारा। तो इसका पर्पस क्या है, उद्देश्य क्या है, तो इस तरह का जो है Mobile Post Office क्यों खोला गया है? तो देखिए ये इंश्योर क्या करता है, to ensure that people living in remote areas have access to essential postal services without needing to travel long distances to reach a fixed post office. तो देखिए हिंदी में देखिए, यह सुनिश्चित करना कि दूर दराज के इलाकों में रहने वाले लोगों को, मतलब जो दूर दराज में जो लोग रहते हैं वो सुनिश्चित करना कि जो निश्चित डाकघर तक पहुंचने के लिए लंबी दूरी तय न करना पड़े, कोई एक निश्चित जो है पोस्ट ऑफिस में जाने के लिए लंबी दूरी न तय करना पड़े, तो इसलिए जो Mobile Post Office को ओपन किया गया है। अभी आप बोलेंगे कि एसओ भी होता है, बीओ भी होता है, तो Mobile Post Office का जरूरत क्या है? तो देखिए इसमें क्या होता है कि पब्लिक के घर के जो है द्वार पे आके जो है पोस्टल सर्विस प्रोवाइड करता है एक पोस्टल वैन। इसमें कस्टमर को कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अगला पॉइंट हमारा, mobile post offices are intended to provide the facility of late posting in the different areas of the cities at different timings according to the fixed schedule including जो है इंश्योर्ड एंड वीपी। देखिए Mobile Post Office जो होता है हमारा और शहर के विभिन्न क्षेत्रों में देर से पोस्टिंग की सुविधाएं प्रदान करता है, जो एक निश्चित समय सारणी के अनुसार होती है, सीमा और वीपी को छोड़ के।
तो देखिए मोबाइल पोस्ट ऑफिस के द्वारा क्या क्या सर्विस जो है दिया जाता है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। जैसे sale of postal stamps and stationery, तो डाक टिकट और स्टेशनरी की बिक्री भी जो है किया जाता है। उसके बाद बुकिंग किया जाता है, booking of surface and air mail, जैसे register articles of the letter mail, ठीक है, एक्सक्लूडिंग इंश्योर्ड एंड वीपी, तो वीपी और इंश्योर्ड जो है बुक नहीं किया जाता है। उसके बाद बुकिंग ऑफ एयर पार्सल भी बुक किया जाता है। फिर एक्सेप्ट किया जाता है क्या unregistered articles of the letter mail for dispatch. उसके बाद बुकिंग भी, बुकिंग ऑफ पीएमओ भी बुकिंग भी किया जाता है। उसके बाद माई स्टम्प सर्विस भी जो है प्रोवाइड किया जाता है। उसके बाद पोस्टल बैंकिंग जो है ट्रांजैक्शन है उसको भी मोबाइल पोस्ट ऑफिस के द्वारा दिया जाता है। उसके बाद अगला पॉइंट है हमारा, mobile post office remain close on Sunday and postal holidays. तो जो पोस्टल हॉलीडेज होता है और संडे जो होता है उसमें जो है मोबाइल पोस्ट ऑफिस को बंद रखा जाता है। नाइट पोस्ट ऑफिस की तरह जो है इसको ओपन नहीं रखा जाता है। उसके बाद अगला पॉइंट है हमारा, मोबाइल पोस्ट ऑफिस कहाँ कहाँ फंक्शन कर रहा है अभी। तो देखिए बॉम्बे में कर रहा है, कलकत्ता में, दिल्ली में, मद्रास में, अहमदाबाद में, नागपुर में, हैदराबाद में, बेंगलोर में, कानपुर में, पूना में, जयपुर में और भिलाई इंडस्ट्रियल टाउनशिप में अभी वर्किंग जो है अभी काम कर रहा है मोबाइल पोस्ट ऑफिस। तो हम देख सकते हैं बॉम्बे है, जैसे मुंबई को बॉम्बे बोला जाता था पहले, उसको तो कलकत्ता है, कलकत्ता को कलकत्ता बोला जाता था। तो देखिए ये पोस्ट ऑफिस पीओ जो है गाइड में तो इन्हीं नामों का जिक्र है, तो मैंने सेम नाम यहाँ पे रहने दिया है, मैंने कोई इसका इसको चेंजेस नहीं किया है। तो चलिए आज के वीडियो बस यहीं तक रखते हैं। आप अगर हमारे कोर्सेज को परचेस करना चाहते हैं तो नीचे व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सअप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching.